दोस्तो अगर आप सभी वर्दमान में कलर स्टायल पर प्रसारित हो रहे सीरियल पिंचरा खूबसूरती का देख रहे होंगे तो आप सभी को इसमें मयूरा का करदार भी दिख रहा होगा जिसे अभिनित्री रिया शर्मा निभा रही है जिनका इस सीरियल में करदार एक ऐसी लड़की का करदार है जो अपनी खूबसूरती के चलते बहुत सी प्रॉब्लम फेस करती है जिसके चलते ही अपनी सारी खूबसूरती को अपना श्राप मानती है और अपने इसी दमदार करदार को निभा कर आज ये अभिनित्री दर्शकों की पहली पसंद भी बन चुकी ह लेकिन दोस्तो आप अफिने 3 रिया श्वर्मा की प्रोफेशनल लाइफ से तो अच्छे से पाकिफ हैं पर किया आप इनकी परसनल लाइफ यानि कि इनकी फैमली के बारे में जानते हैं कि इनकी फैमली में कौन कौन हैं, क्या करते हैं और कैसे दिखते हैं इसलिए आज के इस वीडियो में हम आपको इन ही सबी सवालों के जवाब से रूबरू कराएंगे लेकिन उसे पहले आप रिया शर्मा के लिए हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूले पिंजरो खूबसूर्दी का सीरियल में मयूरा का करदार ने भार ही अभिनेत्री रिया शर्मा एक हिंदू परिवार से तालूप रखती हैं जिनके इस फैमली में कुल मिला करती ही इन सदस्य हैं जिनमें इनके माता पिता और ये शौमिल है पहले बात करते हैं के घर के मुखे सदस्य हैं यानिके इनके पिता जी के बारे में तो इनके पिता मिस्टर शर्मा लाइम लाइट से को सो दूर रहते हैं इसलिए उनकी कोई भी तस्वीर नहीं है अब बात करें कि मदद के बारे में तो उनका ना परतीमा शर्मा है जो पेशिस एक हाउस वाइफ है और अपने पती और बेटी के साथ अपनी खुशाल संद्ध के बिता रही है माता पिता के बादा आप बात करते हैं के दिल के सदस्ते के बारे में तो आपको बता दें के इन्होंने अभी तक शादी नहीं की है पर खबरों के मुताबे की अभी नेता शाहिल उपल को डेट कर रही है जो वर्दमान में इनके साथ सीरियल पिंश्रा खूपसूर्टी का मे कि आज ये दोनों एक दूसरे के बिना रही नहीं सकते हैं और कहा जा रहा है कि अब ये जल्दी शादी के पंधर में भी बनने वाले हैं पर येकर बात की जाए इनका फेवरेट हीरो कौन है तो आपको बता दे कि आपकी फेवरेट अभिनित्री रिया शर्मा बॉलेवुड कॉमेडियन जॉनी लिवर को बहुत पसंद करती है ये उनकी कॉमेडी की बहुत बड़ी फैन है उनका डालग बोलने का अंदास और उनका एक्सप्रेशन इनको काफी जादा भाते हैं तो दोस्तो आपको अभिनित्री रिया शर्मा की फैनली के बारे में जानकर क्या कहना है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करकर जरूर बताएं और साथी टीवी इंडॉस्री से जुड़िये ऐसे ही मज़़दार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले